तो आइए आज हम जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं ये है क्लॉक्स, राइट। और सामने दिख रहा है क्या, टाइम, डिस्टेंस और स्पीड, यानी कि समय, दूरी और चाल, ठीक है। तो क्लॉक्स जो हम पढ़ेंगे उसमें इस बेसिक कॉन्सेप्ट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग जानते हैं, राइट, कि डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, और टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। इसको मैं अक्सर डीएसटी ट्रायंगल बोलता हूं, एक ऐसा त्रिभुज जो स्पीड टाइम डिस्टेंस के तीनों फॉर्मूले को याद रखने में हमारी मदद करता है, ठीक है। ये हमारा क्या है, डीएसटी ट्रायंगल, ठीक है। दूरी बराबर चाल गुने समय, समय बराबर दूरी बटे चाल, और चाल और तुम्हारा अगर चाल देखना है तो दूरी बटे समय, ठीक है। तीनों फॉर्मूले तुम्हारे पास एक ही जगह पे आ जाते हैं। मैं उम्मीद करता हूं ये बेसिक जानकारी हम सभी के पास है, ऐसी मैं उम्मीद रखता हूं, ठीक है बच्चों। इस बेसिक जानकारी की ज़रूरत अभी जो हम टॉपिक करेंगे घड़ी यानी कि क्लॉक्स, उसमें हमारे पास पड़ेगी। आओ ज़रा देखते हैं, अगर ये तीन बेसिक बातें हमें आती हैं तो अब क्लॉक्स को ज़रा देखते हैं कि आखिर ये है क्या और करना कैसे है। ये हमने देखो आजकल दो प्रकार की घड़ियाँ आती हैं, राइट। एक तो आपकी डिजिटल घड़ी आती है, उस पर कोई सवाल एज सच मैंने नहीं देखा आज तक किसी भी कंपटीशन में, लेकिन हाँ ये जो है ना इसको अंग्रेजी में एनालॉग घड़ी कहते हैं। क्या कहते हैं, एनालॉग, ठीक है। साधारण घड़ी है, ठीक है, जैसे कि वर्षों से चलती आ रही है उस प्रकार की घड़ी है। इसमें अक्सर जो सवाल आते हैं वो एंगल के ऊपर आते हैं, ठीक है, कि कितने डिग्री का एंगल बनेगा किसी समय पे। अब जैसे अभी घड़ी में कितने बज रहे हैं, तीन बज रहे हैं, ठीक है, तीन बज रहे हैं। अगर हम आपसे पूछें कि बताइए मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई के बीच में कितने डिग्री का एंगल है, तो मुझे पूरी उम्मीद है आप सब लोग बोलेंगे नब्बे डिग्री। मुझे पूरी उम्मीद है आप ऐसा बोलेंगे, ठीक है। बट इतना आसान सवाल तो नहीं आता है ना, सवाल तो थोड़ा डिफरेंट होता है। सवाल आपको कैसे दे सकते हैं, सवाल आपको दे सकते हैं कि भैया बताओ दो बज के बीस मिनट पे कितना एंगल होगा, दोपहर दो बज के बीस मिनट पे। या फिर आपसे बोलेंगे बताओ चार बज के छप्पन मिनट पे कितना एंगल होगा, सुबह चार बज के छप्पन मिनट पे मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई के बीच में कितना एंगल आएगा। इस तरह का सवाल हमसे पूछा जा सकता है, समझ रहे हो कि नहीं, ठीक है। इसी प्रकार से आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि बताइए तीन बज के सैंतीस मिनट पे कितना समय होगा, दोपहर है या दिन है, इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ रहा है ना। तो ये हमें समझना है कि जब इस प्रकार का सवाल हमारे सामने आता है तो इसको हम कैसे डील करेंगे, राइट। ये हमारा आज का टारगेट है कि हम इस तरह के सारे सवालों को और और जो सवाल हो सकते हैं, कई बार ऐसे सवाल भी आते हैं हमारे पास घड़ी में कि कोई घड़ी सोमवार को दोपहर 12 बजे देखी गई तो वो राइट टाइम दिखा रही थी, और उसी हफ्ते में अगर शुक्रवार को 12 बजे देखा गया तो वो घड़ी 20 मिनट फास्ट हो गई, ठीक है। तो बोला गया बताओ इतना इस समय कितने बजे क्या घड़ी दिखाएगी। तो ये सारे जो टाइप के सवाल हैं इन सबको हम लोग आज बेसिक कॉन्सेप्ट इसका करने का प्रयास करेंगे और अगली क्लास में इसी पे आपके डाउट्स और, और ढेर सारे सवाल करने का प्रयास करेंगे। तो आइए बेसिक कॉन्सेप्ट को पहले समझते हैं। सबसे पहला, जैसे कि मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया कि हम इसको quant speed time speed speed time distance से मैनेज करने का प्रयास करेंगे। जैसे मैं ऐसी उम्मीद रखता हूं कि आप इस बात को जानते हैं कि किसी भी घड़ी में अगर हम पूरा घड़ी है या कोई वृत्त है, राइट, मैं अगर बोलूं कि बताओ ये टोटल जो हमारा एंगल होगा एक वृत्त में, क्या वो 360 डिग्री हम लोग बोल सकते हैं बच्चों? बिल्कुल बोल सकते हैं। इस 360 डिग्री को हम लोग कितने डिवीजन में, कितने भाग में बांट रहे हैं? 12 भाग में बांट रहे हैं। यानी एक भाग में कितना एंगल होगा, सबसे पहली चीज तो हम ये देखना चाहेंगे। 360 डिग्री को 12 बराबर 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 भागों में बांटा गया तो एक भाग में कितना एंगल आया भाई? 30 डिग्री का कोण आया। कितना कोण बना? 30 डिग्री का कोण बना। यानी इस बारे में हम बड़े आसानी से कह सकते हैं कि अगर घड़ी में एक बज रहे होते, एक बज रहे होते तो मिनट वाली सुई कहाँ पे? 12 पे, और घंटे वाली सुई कहाँ पे? एक पे। यानी एंगल कितना होता? 30 डिग्री होता। अगर दो बज रहे होते, देखो भाई माइक ऑफ रखो आप लोग, राइट, अगर आप कोई जरूरी बात नहीं कर रहे हैं तो अपनी माइक ऑफ रखिए। दो बज रहे होते यानी कि घंटे वाली सुई दो पे है और मिनट वाली सुई बारह पे है, तो कितना एंगल होता? तीस दूना दो, साठ डिग्री का एंगल होता। तीन बज रहे हैं तो कितना है? तीस तीन तीन, नब्बे डिग्री का एंगल है, ठीक है। चार बजे एक सौ बीस डिग्री का एंगल है, पांच बजे एक सौ पचास डिग्री का एंगल है। तो ये तो बड़ी साधारण सी बात है जो सबसे पहले आपके दिमाग में आ जानी चाहिए कि बारह अलग अलग डिविजन्स हैं, टोटल हमारे पास वृत्त में 360 डिग्री का एंगल होता है, राइट। उसमें उसको 12 बराबर भागों में बांटेंगे तो हमारे पास कितना एंगल आएगा? एक, एक डिवीजन का 30 डिग्री का आएगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं ये बेसिक जानकारी आपके दिमाग में आ गई है। अब हम बात करेंगे कि जो हमारे पास घंटे वाली सुई है और मिनट वाली सुई है उसकी चाल कितनी है। जैसे मैं बात करता हूं मिनट वाली सुई की, मिनट वाले सुई की मैं चाल की बात कर रहा हूं, चाल यानी कि स्पीड की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो मिनट वाली जो सुई है वो 60 मिनट में, स्पीड हमारे पास क्या होता है? डिस्टेंस बटे टाइम, राइट। तो टाइम कितना मैं ले रहा हूं? 60 मिनट। 60 मिनट में कितना एंगल कवर करती है? पूरा एक REVOLUTION यानी कि पूरा 360 डिग्री कवर करती है कि नहीं करती है? करती है। तो speed of the minute hand के बारे में मैं कहना चाहता हूं कि ये 6 डिग्री प्रति मिनट हो जाएगी।
मिनट हैंड जो हमारी मिनट वाली सुई है ये किस गति से चलती है? 6 डिग्री प्रति मिनट की चाल से चलती है, अगर घड़ी सही चल रही है तो, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से अगर हम घंटे वाले सुई की बात करेंगे, ठीक है, आवर हैंड के चाल के बारे में बात करेंगे, तो आवर हैंड इतने ही देर में, बिकॉज देखो जो मापदंड है ना वो सबके लिए बराबर होना चाहिए। अगर हमने यहाँ पे समय 60 मिनट का लिया है तो अगले में भी हम समय 60 मिनट का ही लेना चाहेंगे। तो हम देखेंगे भैया 60 मिनट में ये कितना चलेगी आवर हैंड। अब ये अगर अभी 3 पे था तो अभी 60 मिनट के बाद कहाँ पहुंच जाएगी? 4 पे पहुंचेगी, है ना। कितना एंगल कवर हुआ? 30 डिग्री। यानी क्या मैं कह सकता हूं कि आवर हैंड की स्पीड 30 डिग्री कवर करेगी 60 मिनट में। यानी इस हिसाब से जो हमारी गति आ गई वो कितनी आ गई? 0.5 डिग्री पर मिनट, ठीक है। Speed of the hour hand कितना आ गया? दशमलव पांच डिग्री प्रति मिनट। और स्पीड ऑफ मिनट हैंड जो हमारे पास मिनट वाली सुई है उसकी चाल कितनी आ गई? 6 डिग्री प्रति मिनट। मैं उम्मीद करता हूं ये बेसिक जानकारी आप सभी को समझ में आई है, ठीक है। ये बेसिक जानकारी आप सभी को समझ में आई है। जल्दी से जरा वाई लिख के बताओ चैट बॉक्स में अगर समझ में आई है तो। हम ये देखना चाहेंगे अपेक्षित चाल। अपेक्षित चाल क्या होता है बच्चों? अपेक्षित चाल को अंग्रेजी में कहते हैं रिलेटिव स्पीड, ठीक है, रिलेटिव स्पीड। आप लोगों ने, आप सोच रहे होंगे सर टॉपिक करा रहे हैं क्लॉक्स और बार बार आप स्पीड टाइम डिस्टेंस पे आ जा रहे हैं, तो भाई मैथमेटिक्स का टीचर हूँ, है ना, तर्क शक्ति में भी अगर गणित से चीज़ें आसान हो सकती हैं तो क्यों ना उसका प्रयोग किया जाए, ठीक है। तो समझने का प्रयास करते हैं। रिलेटिव स्पीड यानी कि अपेक्षित चाल के बारे में आप लोग जानते हैं कि अगर दो चीज़ें एक ही दिशा में जा रही होती हैं, एक की चाल अगर u है दूसरे की चाल v है, तो इनकी अपेक्षित चाल कितनी होती है भाई? इनके बीच का अंतर v माइनस यू या u माइनस वी, डिपेंड करता है कौन सी चीज़ बड़ी है, ठीक है। अपेक्षित चाल सेम दिशा में कैसे निकालते हैं हम लोग? उनके बीच के अंतर से निकालते हैं। और अगर दो चीज़ें विपरीत दिशा में जा रही हैं, एक की चाल u है और एक की चाल v है, तो इनकी अपेक्षित चाल यानी कि रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाती है भाई? V plus u, u plus v, एक ही बात है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है हमें। अब अगर हम इस घड़ी में मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई की बात करें तो दोनों की दिशा क्या सेम है? क्या दोनों एक ही दिशा में चलती हैं? बिल्कुल हाँ। तो यहां से रिलेटिव स्पीड के बारे में हम क्या कह पाएंगे भाई? छह माइनस दशमलव पांच, यानी जो इनकी अपेक्षित चाल होगी आपस में वो कितनी होगी बच्चों? 5.5 डिग्री पर मिनट। ये जितनी भी बातें अभी स्क्रीन पे लिखी हैं इनमें से कौन-कौन सी बातें तुम्हारी कॉपी में ज़रूर से आनी चाहिए। जो जो मैं डब्बे के अंदर लिखता जा रहा हूं वो बातें तुम्हारी कॉपी में ज़रूर से आ जानी चाहिए। ये कंपलसरी फैक्ट्स हैं जिसके बेसिस पे हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। ये कंपलसरी फैक्ट्स हैं, तो आप इसको लिख लें। और आइए, ये जो सवाल मैंने तीन सवाल लिखे थे, अब वो समय है कि अब हमें इसको करना चाहिए, देखना चाहिए कि आखिर इन बेसिक फैक्ट्स को यूज करके हम कैसे इन सवालों तक पहुंचेंगे। आइए देखते हैं, एक एक करके तीनों सवाल करते हैं, ठीक है। आइए, तो आओ एक एक करके सॉल्व करना शुरू करते हैं। पहला सवाल लेते हैं, सबसे आसान है, दो बज के बीस मिनट, राइट। ये वाला सवाल दो बज के बीस मिनट पे हमें देखना है कि दोनों के बीच में एंगल कितना हो रहा है। सबसे आसान सवाल यही है। दो बज के बीस मिनट पे मान लो एक छोटी सी यहाँ पे घड़ी बना लेते हैं। तो हमें समझने के लिए धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको ये सब करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पहला सवाल है तो थोड़ा समझने के लिए बिल्कुल डिटेल में बता रहा हूँ, ठीक है। दो बज के बीस मिनट पे हम लोगों के पास कितनी जानकारी है? हमारे पास एक पक्की जानकारी है कि जो हमारी मिनट वाली सुई है वो पक्का पक्का कितने पे है? चार पे है, चार पे है। और जो हमारे घंटे वाली सुई है ना, Hour हैंड, वो दो और तीन के बीच में कहीं पे भी है, ठीक है। तो एंगल कितना है? मैं इस तरह के सवाल को ऐसे सजेस्ट करता हूं कि आप क्या करें, आप इसको इधर फिक्स कर लें। Hour हैंड मान लीजिए दो पे है, लेकिन ये दो से आगे बढ़ गया ना, कोई बात नहीं। मिनट हैंड एग्जैक्टली चार पे लिया है और Hour हैंड को हमने कहाँ पे कंसीडर किया है, कहाँ पे माना है कि वो दो पे है। अगर ऐसा है तो हमें मालूम है एक डिवीजन तीस डिग्री का होता है, यानी ये जो मेरे पास कंप्लीट एंगल है ये साठ डिग्री का है। इसमें से मुझे कुछ घटाना पड़ेगा। क्या घटाना पड़ेगा? जो हमने एक्स्ट्रा लिया है, जो हमने एक्स्ट्रा एंगल ले लिया है। अगले स्क्रीन पे अगले सवाल में थोड़ा बड़ा करके दिखा दूंगा, ठीक है। यहाँ थोड़ा छोटा साइज ज्यादा छोटा हो रहा है, कोई बात नहीं, अगले स्क्रीन पे बड़ा करके दिखा दूंगा, ठीक है। तो ये साठ डिग्री हो गया। साठ डिग्री में से ये घटाना है बच्चों, कितना घटाओगे बताओ? हमने लिया है दो बजे, जबकि समय क्या हो रहा है दो बज के बीस मिनट, यानी अभी से बीस मिनट पहले वो जिस एंगल पे था उतना एंगल घटाना पड़ेगा। तो ये कौन सा हैंड है? Hour हैंड है, घंटे वाली सुई है। बीस मिनट में कितनी दूरी तय करेगी? डिस्टेंस बराबर स्पीड इनटू टाइम। क्या हमें स्पीड मालूम है Hour हैंड का? हाँ भैया मालूम है। कितना? पॉइंट फाइव। टाइम कितना? बीस मिनट। कितना हो गया एंगल? दस डिग्री। इतना तुमने घटाया, आंसर आया पचास डिग्री। यानी इस समय दो बज के बीस मिनट पे एंगल कितना है? पचास डिग्री का। आप में से कुछ लोगों को थोड़ा समझ में आया होगा, थोड़ा नहीं भी समझ में आया होगा, ऐसा भी संभव है। तो बिल्कुल परेशान मत होना, संयम रखना। तभी मैंने तीन चार सवाल अभी लिखे हैं जो हम एक एक करके करेंगे, ठीक है। अब इस बार हमने थोड़ी स्क्रीन बड़ी ली है ताकि हम चीजों को थोड़ा ज्यादा माइन्यूटली समझें, ठीक है। अब जैसे चार बज के छप्पन मिनट है हमारे पास, राइट, चार बज के छप्पन मिनट है। ये एक हमने एक आइडिया लगाने के लिए एक घड़ी बना ली रफली, ठीक है। मैं जनरली पहले बारह छः तीन नौ बना लेता हूँ और उसके बाद दो डंडे सब जगह पे लगा देता हूँ, जिससे कि हमें समझ में आ जाता है कि भाई घड़ी के कौन से कहाँ पे डंडे हैं।
चार बज के छप्पन मिनट, राइट, ये वाला सवाल हम इस स्क्रीन पे कर रहे हैं, चार बज के छप्पन मिनट। अब जो हमारा मिनट हैंड है और जो Hour हैंड है उसमें से किसी एक की भी पोजीशन एग्जैक्टली नहीं मालूम है। पिछले सवाल में एक की तो मालूम थी, बट यहाँ पे किसी की भी नहीं मालूम, तो कोई बात नहीं, क्या हो गया, बस इतना पता है कि जो हमारा मिनट हैंड है वो ग्यारह और बारह के बीच में होगा। मैं उम्मीद करता हूं ये बात आप भी जानते हैं, क्योंकि पचपन पे एग्जैक्टली ग्यारह पे होता है, छप्पन हो रहा है तो ग्यारह से आगे बढ़ेगा बेटा। और जो हमारा मिनट हैंड, जो हमारा Hour हैंड है यानी घंटे वाली सुई है, वो पांच से थोड़ा पहले होगी, थोड़ा पहले होगी, करेक्ट। ये बात हम सभी को समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अब मैं अक्सर क्या करता हूं, मैं हमेशा एक्स्ट्रा एंगल ले लेता हूं। जैसे ये ग्यारह से आगे बढ़ चुका है ना, मैं इसको ग्यारह पे मान लेता हूं। ये पांच पे अभी पहुंचा नहीं है, मैं इसको पांच पे मान लेता हूं। ध्यान से देखो, मैंने दोनों तरफ एक्स्ट्रा एंगल लिया है, ठीक है। कितने डिवीजन है भाई? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। तीस गुने छह, ये जो अभी लाल वाला एंगल है, ये टोटल, ये कितना है भाई? एक सौ अस्सी डिग्री। इसमें कहीं कोई दो मत किसी को नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब बात बनती है कि सर ये वाला एंगल तो भी सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा और ये वाला भी सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमें तो कौन सा एंगल चाहिए, हमें तो ये वाला एंगल चाहिए, ये नीला वाला एंगल चाहिए, ये वाला एंगल चाहिए, ठीक है। तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, घटा लेते हैं ना, देखते हैं ना कितना एंगल घटेगा, राइट। बहुत रिलैक्स होकर समझना है, कोई टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। एक सौ अस्सी। अच्छा ये क्या था बेटा? ये तुम्हारा मिनट हैंड है, मिनट वाली सुई है। यहाँ पे छप्पन पे कौन सी सुई है? मिनट वाली। ये तुमने पचपन पे ली है, तो ये कितना मिनट चली? एक मिनट चली। और क्या एक मिनट में कितनी दूरी तय होगी? Six degree per minute, speed into time, यानी यहाँ पे कितना एंगल एक्स्ट्रा तय हो चुका है? छह डिग्री। तो ये मैं घटाऊंगा ना, पता लग गया ना कितना एंगल घटेगा, समझ रहे हो कि नहीं? अब आती है बात Hour हैंड की। Hour हैंड हमने लिया पांच पे, जबकि अभी से चार मिनट के बाद ये पांच पे पहुंचेगा। चार मिनट में कितनी दूरी तय होगी? स्पीड इनटू टाइम, यही तो पढ़ा था भाई। Hour हैंड की स्पीड कितनी देखी थी हमने? पॉइंट फाइव डिग्री पर मिनट, ठीक है, दशमलव पांच, और चार मिनट में कितना तय कर लेगा? तो दो डिग्री। हमारे पास जो आंसर आ गया आठ डिग्री, इसमें से घटाइए, आंसर क्या बोलेंगे? एक सौ बहत्तर डिग्री। अब आप में से कुछ लोगों के माइंड में ऐसा हो सकता है कि हाँ सर बिल्कुल सही है, बात तो समझ में आती है कि ये एक सौ बहत्तर डिग्री है, तो क्या एक सौ बहत्तर डिग्री है, ये थोड़ा डिग्री ज़्यादा, गोला ज़्यादा बड़ा हो गया, बहत्तर है, इसको थोड़ा ठीक कर देते हैं, एक सौ बहत्तर डिग्री। तो क्या ये एंगल के बारे में, जो दूसरा एंगल है, क्या इसके बारे में हम कुछ कह सकते हैं क्या? हाँ, क्यों नहीं कह सकते हैं। ये वाला एंगल कितना होगा? ये हमारे पास तीन सौ साठ माइनस एक सौ बहत्तर होगा बच्चों।
180 माइनस थीटा नहीं होगा। अगर एक एंगल थीटा है तो दूसरा एंगल क्या होगा? कोई भी दो रेखाएं हैं, कोई भी दो रेखाएं हैं, दो स्ट्रेट लाइंस हैं, अगर उनके बीच में एक एंगल थीटा है तो दूसरा एंगल हमेशा 360 माइनस थीटा होगा। भाई देखो माइक ऑफ रखो भाई बच्चों, आप कुछ जरूरी बात नहीं कर रहे हैं, अपना माइक ऑफ रखिए। तो ये हमें ध्यान रखना है कि अगर एक एंगल थीटा है तो दूसरा 360 माइनस थीटा होगा। अब बात आती है क्या सर दोनों एंगल सही है? हाँ दोनों एंगल बिल्कुल सही है, ठीक है। अगर मैं कह रहा हूँ थीटा इन दोनों के बीच का एंगल है, 360 डिग्री माइनस थीटा भी इन दोनों के बीच का एंगल है, दोनों ही सही है। अब बात आती है सर एग्जाम में कौन सा मिलेगा? एग्जाम में 99% आपको जो एंगल मिलेगा वो 180 डिग्री से छोटा मिलेगा, ठीक है। कौन सा एंगल मिलेगा? 180 डिग्री से छोटा मिलेगा। यानी मैं अगर कहूं कि 172 डिग्री ये सही है, हाँ बिल्कुल सही है। 360 में से इसको घटाओगे कितना आ जाएगा? मेरे ख्याल से 188 डिग्री, ठीक है। तो क्या ये दोनों सही है? हाँ बिल्कुल सही है, राइट। चार बज के छप्पन मिनट पे अगर कोई कहता है कि मिनट हैंड और Hour हैंड के बीच का एंगल 172 डिग्री है या 188 डिग्री है, तो दोनों ही बात बिल्कुल सही है। लेकिन हमें सही गलत थोड़ी ना करना है, हमें एग्जामिनर से कभी लड़ना झगड़ना तो है नहीं। हमें क्या करना है? हमें तो सिर्फ सही उत्तर पहचानना है। और ऑप्शन में आपको 99% कौन सा ऑप्शन मिलेगा? जो 180 से छोटा होगा। अगर मान लो ये नहीं है, 188 है, तो क्या तुम मार्क करोगे? बिल्कुल करोगे, ठीक है। तो आप हमेशा 180 से छोटा वाला एंगल निकालेंगे। अगर वो आपको ऑप्शन में नहीं दिखता है तो आप उसको 360 में से घटा के देख लेंगे कौन सा है। ओके, आइए एक सवाल और करेंगे, एक सवाल और करेंगे ताकि अगर किसी को थोड़ा भी कम समझ में आया हो तो इस बात को देखेंगे। सर्वेश बिल्कुल सही था तुम्हारा आंसर, बिल्कुल सही, 188, 172, वेरी गुड, शाबाश। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो हमारे पास है चार बज के तीन बज के सैंतीस मिनट, तीन बज के सैंतीस मिनट। ध्यान से देखेंगे सभी लोग, रिलैक्स होकर के बिल्कुल, राइट। क्या सीखा हमने? एक रफ आइडिया लगा लो, ये रहा तुम्हारा तीन बज के सैंतीस मिनट, सैंतीस। तो जो अपनी मिनट वाली सुई है ये कहाँ पे है भाई? ये है 7 और 8 के बीच में। और जो घंटे वाली सुई है ये कहाँ पे है? 3 और 4 के बीच में। जैसा तुम ज़्यादा कम कुछ भी ले सकते हो, मैं जनरली ज़्यादा ले लेता हूँ, ठीक है, फिर घटा देता हूँ। तो मैं इसको ले लूँगा 8 पर और इसको ले लूँगा 3 पर। कितने डिवीजन हो गए? 1 2 3 4 5, 30 गुने 5 150 डिग्री। ध्यान से देखो कितने आसानी से होता है, दो स्टेप में क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, ठीक है, दो स्टेप में। ओके, 150 डिग्री। अब ये दोनों एंगल घटाना पड़ेगा भाई, घटाना पड़ेगा ना। तो ये हमारे पास क्या है? ये हमारे पास Hour हैंड है, घंटे वाली सुई है, हमने 3 पे ली है, जबकि ये है कहाँ? तीन बज के सैंतीस मिनट पे। तो सैंतीस मिनट में जितना एंगल कवर करेगा वो घटा देंगे। सैंतीस मिनट में Hour हैंड कितना कवर करता है बच्चों? 0.5 गुने सैंतीस, कितना हो गया भाई? साढ़े अट्ठारह हो जाएगा क्या? मेरे ख्याल से साढ़े अट्ठारह हो जाएगा। ओके, मिनट वाली सुई को हमने कहां पे माना है? आठ पे। आठ पे कब पहुंचेगा? जब तीन बज के चालीस मिनट होंगे। मुझे उम्मीद है आप घड़ी देखना जानते हैं, ठीक है। तो अभी से तीन मिनट के बाद पहुंचेगा। और मिनट हैंड की स्पीड हमने क्या देखी है? छह डिग्री प्रति मिनट। कितने मिनट में पहुंचना है? तीन डिग्री, यानी कि इसमें से छह तीन अट्ठारह, इतना एंगल हमें इसमें से घटाना है। यानी कितना घटाना है बच्चों? एक सौ पचास में से छत्तीस दशमलव पांच हमें घटाना है। जो भी हमारा आंसर आएगा वो हमारा आंसर है। देख लो कितना हो रहा है, तीस घटाते तो एक सौ बीस होता, साढ़े छह और घटा रहे हो तो एक सौ बीस में से साढ़े छह घटाओगे तो मेरे ख्याल से एक सौ तेरह दशमलव पांच आ जाना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा मान्य आंसर होगा वन हंड्रेड थर्टीन पॉइंट फाइव, बिल्कुल सही है। योगी का भी सही है, सर्वेश का भी सही है, सिरांशी का भी सही है, शाबाश, बिल्कुल सही, वेल डन। तो इस तरीके से आप आसानी से इस टाइप के सवालों को कर पाएंगे, ठीक है। कुछ और बेसिक जानकारी की तरफ बढ़ेंगे। जैसे ये हमने एक सवाल लिया, राइट, एन एक्यूरेट क्लॉक, हिंदी में अनुवाद कर देता हूं, अगर किसी को लैंग्वेज की कोई दिक्कत है मैं हिंदी में अनुवाद कर दूंगा। एक घड़ी जो एक्यूरेट है, एक्यूरेट मतलब सही समय दिखा रही है, shows eight o'clock in the morning, सुबह आठ बजे कितना दिखा रही है? आठ बजे का समय दिखा रही है, राइट। एक्यूरेट है मतलब सही सही घड़ी है। Through how many degrees will the hour hand rotate? Hour hand कितने डिग्री से रोटेट करेगा when the clock shows two o'clock? बहुत ही आसान सवाल है। अरे भाई आठ से लेकर के दो बजे तक कितना, कितने डिवीजन हो गए? आठ से बारह चार डिवीजन और दो डिवीजन उधर, तो कितने हो गए टोटल? हमारे पास छह डिवीजन हो गए। छह डिवीजन में कितना एंगल हो जाएगा? तीस गुने छह, एक सौ अस्सी डिग्री। बहुत ही आसान सवाल था, सिरांशी का बिल्कुल सही है, ठीक है। बहुत ज्यादा आसान सवाल मिल गया आपको। ओके, आगे बढ़ते हैं, उम्मीद करता हूँ हाँ ये थोड़ा बढ़िया सवाल है, ये थोड़ा सा बढ़िया सवाल की तरफ हम लोग बढ़ना शुरू कर रहे हैं। देखिए, at what time between seven and eight o'clock, सात और आठ बजे के समय में वो कौन सा समय है, right, be the same straight line but not together. इसका मतलब पहले समझने का प्रयास है, प्रयास करेंगे हम लोग, ठीक है। देखो दो बातें हैं, एक तो ये कि वो स्ट्रेट लाइन एंगल क्या होता है। स्ट्रेट लाइन एंगल का मतलब होता है एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है, एक सौ अस्सी डिग्री। अब दोनों घड़ी की जो सुई है वो एक साथ है और एक ही स्ट्रेट लाइन में है। ऐसा तुम जो कॉमन टाइम है जो तुम जानते हो वो एक तो होता है छह बजे, छह बजे भी आप देखते होंगे कि दोनों क्या हैं, स्ट्रेट लाइन में है, और बारह बजे भी दोनों के दोनों स्ट्रेट लाइन में है, एक के ऊपर एक दोनों लगे पड़े हैं, ठीक है। तो लेकिन क्या बोला इन्होंने, बट नॉट टुगेदर, यानी कौन सा वाला एंगल चाहिए, ये वाला एंगल चाहिए, यानी एक सौ अस्सी डिग्री चाहिए। इसको मैं क्या बोलूंगा, इसको मैं जीरो डिग्री बोलना प्रेफर करूंगा। इसको क्या एंगल बोलूंगा, इसको मैं एक सौ अस्सी डिग्री बोलूंगा। मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच में यहाँ पे कितना है, छह बजे एक सौ अस्सी डिग्री, और यहाँ कितना है, जीरो डिग्री है बारह बजे, ठीक है। तो इन्होंने बोला सात से आठ बजे के बीच में। अब इस तरह की चीजें ना तुक्का मार के नहीं हो सकती, तुम देखो सारे ऑप्शंस बहुत क्लोज हैं, अगर तुमने इस कॉन्सेप्ट को समझा है तब तो करोगे, और नहीं समझा है तो फिर फंसोगे।
तो बहुत आसान है आपके लिए, ये क्वेश्चन क्वांट का है, रीजनिंग का है ही नहीं, राइट। हम लोग इसको बड़े आसानी से करेंगे। देखो ध्यान से देखना, सात से आठ के बीच में 180 डिग्री का एंगल कब बनेगा, यही सवाल है, ठीक है। तो जरा सवाल को एक बार देख लेते हैं अपनी घड़ी में। सात बजे एंगल कितना भाई, मतलब मिनट वाली सुई कहाँ पे, बारह बजे, और आवर वाली कहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है। कितना एंगल है बच्चों, तीस गुने सात, दो सौ दस डिग्री। मैं उम्मीद करता हूं इस बात को आप समझते हैं, ठीक है। कितना एंगल है बच्चों, दो सौ दस डिग्री। अब इस सवाल को बताने से पहले एक बेसिक सा एग्जाम्पल देता हूं, देखो जरा क्या तुम समझ पा रहे हो क्या। चोर सिपाही का एग्जाम्पल देता हूं। कौन सा एग्जाम्पल दे रहा हूं, चोर सिपाही का एग्जाम्पल दे रहा हूं, बहुत ध्यान से देखेंगे, राइट। किसी ने आंसर दिया है डी, चेक कर लेते हैं बेटा, अभी पहले जरा समझेंगे, बेसिक तरीके से समझेंगे। एक चोर सिपाही का एग्जाम्पल लो, मान लो एक तुम्हारे पास सिपाही है और एक तुम्हारे पास चोर है, ठीक है। चोर जो है वो सिपाही से दूर भाग रहा है और मान लो इसकी चाल जो है ये है साठ किलोमीटर प्रति घंटा, और सिपाही इसके पीछे पीछे है, कार से ये भी पीछे पीछे चल रहे हैं। भाई आजकल यूपी में बहुत बढ़िया बढ़िया गाड़ी मिल गई है सबको, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चोर को भगाए जा रहे हैं पकड़ने के लिए। और अभी इनके बीच में मान लीजिए सीधे रास्ते पे चलते जा रहे हैं, ठीक है, और अभी शुरुआत में इनके बीच में दूरी मान लीजिए साठ किलोमीटर की है, ठीक है। आपसे पूछा गया बताइए कितने देर के बाद सिपाही जो है वो चोर को पकड़ लेगा, ठीक है। तो क्या इस तरह के सवाल को करने के लिए, क्या इस तरह के सवाल को करने के लिए हम किस तरीके से करना चाहेंगे? मैं यहाँ पे सजेस्ट करूंगा आपको इसमें अपेक्षित चाल का प्रयोग करना चाहिए। किसका? रिलेटिव स्पीड का प्रयोग करना चाहिए। यानी जब मेरे से टाइम बोला गया तो मैं देखूंगा मुझे रिलेटिव डिस्टेंस कितना कवर करना है, अपेक्षित दूरी कितनी तय करनी है, बस साठ किलोमीटर एक्स्ट्रा तय करनी है चोर की तुलना में। सिपाही को कितना एक्स्ट्रा चलना है बेटा? साठ किलोमीटर एक्स्ट्रा चलना है। कि टाइम बराबर डिस्टेंस बटे स्पीड, और अपेक्षित चाल एक ही दिशा में कितनी होती है, इनके बीच का अंतर, तो अस्सी में से साठ गया तो कितना हो गया बीस, यानी तीन घंटे में चोर पकड़ा जाएगा। कौन कितना चला वो एक अलग बात है, राइट। हमने क्या किया एक बार फिर से समझने की बात है, बिल्कुल सेम डिट्टो सेम क्वेश्चन है ये, ठीक है, एकदम यही सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे अभी हम लोग यूज करने जा रहे हैं। तो हम लोगों ने क्या देखा इसमें, इस तरह के सवाल में हम अपेक्षित चाल से सवाल को सॉल्व करने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। कितनी अपेक्षित दूरी है, साठ किलोमीटर की, और अपेक्षित चाल कितनी है, एक ही दिशा में है तो इनके बीच का अंतर हो जाएगा, तो अस्सी में से हमने साठ घटाया तो हमारे पास कितना आ गया, बीस आ गया। साठ किलोमीटर की दूरी बीस की चाल से जब हम चलेंगे तो कितने देर में हम कवर कर पाएंगे, तीन घंटे में। तुम चेक भी कर सकते हो, तीन घंटे में ये कितनी दूरी तय करेगा, इस पॉइंट से अस्सी गुने तीन, दो सौ चालीस किलोमीटर पे होगा ये, कहां से, यहां से, जहां भी था। और ये तीन घंटे में कहां पे होगा, एक सौ अस्सी घंटे में होगा। इस जगह से एक सौ अस्सी और इस जगह से दो सौ चालीस, क्या ये दोनों सेम जगह है? बिल्कुल हाँ, एक सौ अस्सी प्लस साठ बराबर दो सौ चालीस हुआ कि नहीं हुआ?
ठीक है। तो कभी भी जब इस तरह का सवाल आता है तो मेरा सजेशन है आप सिर्फ ये देखिए, बिकॉज हम ये देखने लेंगे ना भाई इतने देर वो भी चल जाएगा ये भी चल जाएगा। अरे भाई जब तुम अपेक्षित चाल ले रहे हो, तुमने अपने आप इसका ध्यान रख लिया कि वो, वो दोनों लोग चल रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के सवाल में क्या करना है, अपेक्षित चाल से करना है। अब ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए बिल्कुल ओरल क्वेश्चन है, तुम्हें सिर्फ देखना है कि कितनी अपेक्षित दूरी तय करनी है। भैया 210 डिग्री का एंगल है, 180 डिग्री का एंगल चाहिए, यानी जब ये कितनी अपेक्षित चाल चल लेगा, 30 डिग्री चल लेगा। अगर ये 30 डिग्री की अपेक्षित चाल चल लेगा तो इनके बीच में कितना एंगल रह जाएगा बेटा, 180 का एंगल रह जाएगा। यानी जो दूरी तय करनी है वो कितनी है इस बार, 30 डिग्री। और अपेक्षित चाल तो हमने देख रखी थी, 6 में से दशमलव पांच गया, तो इसका आंसर क्या बोलेंगे, तीस बटे फाइव पॉइंट फाइव, सात बज के इतने मिनट पे। दशमलव अगर आप हटाइएगा तो ऊपर जीरो आएगा, 5 से इसको भाग दे दीजिए, 11 हो गया। ये कितना हो गया, 5 से किया तो ये हमारे पास 60 हो गया, आपने किया तो 5 सही पाँच बटे ग्यारह, यानी सात बज के सात बज के पाँच मिनट और पाँच बटे ग्यारह मिनट, राइट, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट पे हमारे। ध्यान से देखो, अगर तुमने कॉन्सेप्ट समझा है तो एक कैलकुलेशन में तुम्हारा आंसर है, सिंगल कैलकुलेशन में तुम्हारा आंसर है, ठीक है। एक और सवाल ऐसा करते हैं ताकि इस बात को आप ज्यादा बेहतर तरीके से रिटेन कर पाए, जल्दी से करेंगे। आइए चलो मैं दे देता हूं सवाल, उसके बाद इसको भी देख लेंगे जो सवाल है। हालांकि स्क्रीन पे आ गया है तो इसका कुछ बेसिक फैक्ट बता देता हूं। परसों वाली क्लास जो हम करेंगे, यानी इसी टॉपिक पे जो नेक्स्ट क्लास करेंगे, उसमें हम इन सबको समझेंगे भी कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, 24 घंटे में 90 डिग्री का एंगल, 90 डिग्री का एंगल 44 बार बनता है, ठीक है। 0 डिग्री का एंगल 22 बार बनता है और 180 डिग्री का एंगल 22 बार बनता है, ठीक है। 22 टाइम्स, 24, 20, 44 टाइम्स एंड 22 टाइम्स। ये आप ध्यान रखेंगे। एक घंटे में, एक, एक, एक दिन में, है ना, मतलब 24 घंटे में, ठीक है, 24 घंटे में कितनी बार 90 डिग्री का एंगल बनता है, तो 44 बार। यहाँ पूछा गया था राइट एंगल कितनी बार होता है, तो ये मैं इसका बेसिक फैक्ट भी तुम्हें कल की क्लास में बताऊंगा, बट फिलहाल आज एक बार उस तरह का सवाल भी करना चाहूंगा जो अभी हमने किया था। देखो मैं यहाँ एक क्वेश्चन बना के दे रहा हूँ, हमारे पास करीब 2 मिनट हैं आज की क्लास में, हम जरूर से कर रहे हैं। आइए देखिए मैं बताता हूँ। मान लीजिए आपसे पूछा गया कि आ, 7 और 8 बजे के बीच में वो एग्जैक्ट समय कब होगा, 7 और 8 बजे के बीच में वो एग्जैक्ट समय कब होगा। अभी भी 7 ही बजे था ना, कुछ और ले लो, है कुछ और ले लो, मान लो जैसे 9 से 10 ले लो, ठीक है। 9 से 10 बजे के बीच में वो एग्जैक्ट समय कब होगा जब इनके बीच में एंगल 0 डिग्री का होगा। कितना होगा बच्चों, 0 डिग्री का, यानी दोनों के दोनों हाथ जो है एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होंगे, जैसे कि दोपहर 12 बजे होते हैं, ठीक है। चलो देखो जल्दी से मैं इसको करने का प्रयास करूंगा। 9 बजे राइट। एंगल कितना है इनके बीच में? 90 डिग्री का, ठीक है। अगर ये अपेक्षा, अब देखो तुम्हारा कौन सा अपेक्षित चाल से कौन चलेगा, दोनों चलेंगे, लेकिन स्पीड ज्यादा किसकी है? मिनट वाले सुई की, ठीक है। तो मिनट वाली सुई को कितनी अपेक्षित दूरी तय करनी पड़ेगी? 360 में से 90 गया 270 डिग्री की दूरी तय करनी पड़ेगी, ठीक है। और टाइम क्या होता है भैया? Time is equal to distance बटे स्पीड। स्पीड हमेशा कितनी है? 5.5। खत्म हो गया क्वेश्चन बेटा, दशमलव हटाओ जीरो लगाओ। यहाँ तुम्हारे पास 11 आया, यहाँ तुम्हारे पास कितना हो गया भाई, ये तुमने 5 से किया तो ये हो गया 25 और ये 20, 540। यानी अगर आप इसको भाग दें तो ये हमारे पास आ जाएगा 4 से 44, 10 है ना, 100 यानी कि 9, तो एक बटे ग्यारह, यानी वो एग्जैक्ट समय कितना होगा? उनचास एक बटे ग्यारह मिनट। कितने, कितने बजे के बाद? पास्ट नाइन ओ क्लॉक, नौ बजे के बाद, ठीक है, नाइन ओ क्लॉक। इस समय एग्जैक्टली एंगल कितना होगा इनके बीच में? 0 डिग्री का एंगल होगा। समझ में आ रही है बात? ठीक है, इस पे हम लोग बाकी चर्चा परसों की क्लास में करेंगे, आज के लिए इतना ही, ठीक है। Thank you, all the best. Class notes अभी share, Class notes अभी शेयर कर दूंगा।
Thank you sir. Thank you sir.
ओके बेटा।